नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे चैनल johar jharkhand tech में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों अगर आप jharkhand scholarship का वेट कर रहे थे तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। जी हाँ दोस्तों, jharkhand scholarship का यहाँ पर नोटिस आ गया है, कब से फॉर्म फिलअप भरा जाएगा, क्या क्या चाहिए डिटेल, क्या क्या चीज़ें जरूरी है, इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है कि ekalyan की ऑफिशियल साइट खोलेगी, जो कि इस प्रकार रहेगा, ekalyan dot C G G dot government dot in. यहाँ पर क्लिक करना है गूगल में सर्च करके, तो ये ऑफिशियल साइट खुल जाएगी। देखिए, और यहाँ पर आपको पूरा सूचना दिया है, मैं एक एक करके बताने जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, देखिए, post matric fresh and renewal application two thousand twenty से two thousand twenty one within state and outside registration will be open on अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस, यानी अट्ठाईस दिसंबर से, यानी आज से चार दिन बाद। तो इसमें क्या क्या चीज़ें चाहिए, कौन कौन सी चीज़ें बहुत ही महत्वपूर्ण रखती है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, मैं आपको पूरा डिटेल बताने वाला हूं। Last date for online registration and application form submission by the student fifteenth January दो हज़ार इक्कीस, यानी पंद्रह जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक ये फॉर्म आप भर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अभी तक के लिए ये न्यूज़ है, लेकिन किन्हीं का अगर आय प्रमाण पत्र बनाने में दिक्कत है तो भी मैं बताता हूँ, ये प्रत्येक साल एक दो महीना ये एक्सटेंड होता है फॉर्म भरने का डेट, टेंशन नहीं लीजिएगा। लेकिन आप वेट नहीं कीजिएगा कि अगर आपका बना हुआ भी है तो आप पंद्रह जनवरी के बाद भरेंगे, ऐसा नहीं सोचिएगा। अगर आपका बना हुआ है तो आप उससे पहले ही फॉर्म फिलअप करके रेडी रहिएगा, नहीं बनाया तो मैं उसके लिए बता रहा हूँ। उसके बाद देखिए दोस्तों, लिखा है upload online issued certificates like caste, residential and income into our ekalyan portal, यानी जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो ऑनलाइन सर्टिफिकेट जो कास्ट, रेसिडेंशियल और इनकम का है उसी को अपलोड करेंगे। और यहाँ पर नीचे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ लिखा हुआ है, वो वो है the validity of income certificate should be first April two thousand twenty, यानी आपका जो सर्टिफिकेट का वैल्यू जो वैल्यू है, जो कि आपका इनकम सर्टिफिकेट है, उसका वैलिडिटी मतलब एक अप्रैल दो हज़ार बीस से होना चाहिए, यानी एक अप्रैल दो हज़ार बीस से लेकर एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक। मतलब कि आजकल इनकम जो सर्टिफिकेट होता है उसका वैलिडिटी एक ही साल होता है, तो आपका जो सर्टिफिकेट है इनकम का वो एक अप्रैल, याद रखिएगा, आपका जो इनकम सर्टिफिकेट है वो एक अप्रैल दो हज़ार बीस के बाद या एक अप्रैल बीस या उसके बाद का होना चाहिए। मतलब सर्टिफिकेट जो आपका इशू हुआ है एक अप्रैल दो हज़ार बीस या उससे बाद का होना चाहिए। समझ में आ गया होगा आपको। Student are advise to give their Aadhaar linked bank account number while applying. जब भी आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपका वही आधार वही वही बैंक अकाउंट नंबर देंगे जो कि आपका आधार से लिंक है, यानी आपका जो बैंक अकाउंट है वो आधार से लिंक होना चाहिए, ताकि आपको जब पैसा भेजा जाएगा सरकार की तरफ से तो डायरेक्ट आपके अकाउंट पे जाएगा, ठीक है।
Student are check their Aadhaar link bank account number status, यहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हैं आपका जो Aadhaar link bank account number, यहाँ पर आपका जो अकाउंट नंबर है उसको यहाँ क्लिक करके देखिएगा कि आपका जो आधार नंबर है वो मतलब आपका जो बैंक अकाउंट है वो उससे आधार लिंक है या नहीं। यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा, सिंपल सा क्लिक करने के बाद क्या एक ऑफिशियल साइट खुल जाएगी। यहाँ पर आपका जो आधार नंबर यहाँ डालिएगा, आपका आधार नंबर जैसे ही डालिएगा और ये सिक्योरिटी कोड डाल दीजिएगा और जो भी आपके मोबाइल नंबर पे ओ टी पी जाएगी वो ओ टी पी यहाँ पर डालने के बाद आप देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो आधार से लिंक है या नहीं। समझ में आ गया आपको, तो चेक कर लीजिएगा और नहीं है तो बैंक में जाके अप्लाई कर दीजिएगा। उसके बाद देखिए आगे क्या है, Already register student apply application by using their same login and password without registration into our portal। यानी अगर आप मैट्रिक में पढ़ रहे थे तो मैट्रिक के बाद इंटर गए तो आपको फिर से रजिस्ट्रेशन करने का ज़रूरत नहीं है। अगर आप इससे पहले कभी रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, मान लीजिए कभी फॉर्म नहीं भरे, मैट्रिक में आप नहीं नहीं आप रजिस्ट्रेशन किए थे, तो आप इंटर में फिर से आपको मतलब कि आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। और अगर आप पहले से रजिस्ट्रेशन किए हैं तो आप उसी रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके आप अप्लाई कर सकते हैं। बस आपको डॉक्यूमेंट नहीं डालने होंगे जिसका वैलिडिटी सही होना चाहिए। याद रखिएगा आय जो है आपका एक अप्रैल या उसके बाद का होना चाहिए, एक अप्रैल दो हज़ार बीस या उसके बाद का बना हुआ होना चाहिए। लेकिन जाति और आवासीय में ऐसा कुछ नहीं लिखा है, जब का भी है आप डाल दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। ठीक है, लास्ट में मैं यही बता दूं कि आपका जो फॉर्म है ये अट्ठाईस दिसंबर से भरा जाने वाला है, तो आप लोग तैयार रहिएगा, सब कुछ डॉक्यूमेंट्स तैयार रखिएगा। और क्या क्या चीज़ें ज़रूरत पड़ती है, कॉलेज से बोनाफाइड सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है, बोनाफाइड सर्टिफिकेट मांगा जाता है। आपका जो एक फ़ोटो मांगा जाता है जब आप अपलोड करते हो उस टाइम। आपका बैंक का बैंक आपका प्रीवियस मार्कशीट मांगा जाता है, याद रखिएगा आपका प्रीवियस जितना भी मार्कशीट है वो सब मांगा जाता है। जाति आवासीय मांगा जाता है और और इनकम मांगा जाता है, बस इतना ही कुछ मांगा जाता है। याद रखिएगा जाति, आवासीय, इनकम और प्रीवियस मार्कशीट मांगा जाता है। और साथ ही साथ कॉलेज का बोनाफाइड या स्कूल का बोनाफाइड मांगा जाता है। जहां से आप पढ़ते हो वहां पूछिएगा कि बोनाफाइड सर्टिफिकेट क्या है, वो आपको दे देगा, उसको अपलोड करना है। अट्ठाईस तारीख से ये फॉर्म भराना स्टार्ट होगा, याद रखिएगा। सो पंद्रह जनवरी तक फॉर्म भराएगा और ये सिर्फ पंद्रह जनवरी नहीं, हर बार ये डेट बढ़ता है एक दो महीना, तो आप टेंशन नहीं लीजिएगा। नहीं सर्टिफिकेट बनाया है तो भी टेंशन नहीं लीजिएगा, ये डेट हंड्रेड परसेंट बढ़ता ही है, लेकिन आप वेट नहीं कीजिएगा, हो सकता है इस बार ना बढ़े। अगर आपका सर्टिफिकेट बना हुआ है तो आप फटाफट से अपलोड कर दीजिएगा। और जैसे ही यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा मैं इसका भी वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा कि कैसे कैसे अपलोड करना है। आशा करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कोई भी ऐसा कन्फ्यूजन है तो ज़रूर हमारे चैनल में कमेंट करें, साथ ही साथ चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।